bhopal के मेडिकल कॉलेज में बिजली गुल हो जाने के कारण और ऑक्सीजन सप्लाई बंधित होने के कारण corona से हुई तीन मौतों को दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए प्रदेश कांग्रेस मीडिया विभाग के उपाध्यक्ष भूपेंद्र गुप्ता ने चरमराई हुई प्रदेश की जन स्वास्थ्य सेवा पर स्वास्थ्य मंत्रियों के तत्काल इस्तीफे की मांग की है। भूपेंद्र गुप्ता ने कहा कि प्रदेश में लगातार बच्चों की मौत हो रही है। इन सात महीनों में बच्चों की मौत का आंकड़ा नौ हजार के पार हो गया है। अब तो मशीनी दुर्व्यवस्था के कारण राजधानी के मेडिकल कॉलेज के corona वार्ड में तीन मौतें यह बताती है कि प्रदेश की जन स्वास्थ्य व्यवस्था पूरी तरह जर्जर हो चुकी है। गुप्ता जी ने यह भी कहा कि तीन साल पहले एक बुजुर्ग महिला के शव को चूहों द्वारा कुतर देने के कारण इसी मेडिकल कॉलेज के पूरे स्टाफ को बदल दिया गया था, लेकिन आज तीन मौतों के बावजूद सरकार इस पूरे कांड की लीपापोती करना चाहती है। गुप्ता ने कहा कि इसी वार्ड में इस दुर्घटना के कारण बारह बारह और मरीज गंभीर अवस्था में बताए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री जी की प्रदेश को डिलीवरी केंद्रित बनाने की अच्छी सोच तभी सफल हो सकती है जब वे एक्शन के प्रति ईमानदार हों और बड़ा संदेश प्रदेश को दें। उन्होंने मांग की कि तीन बड़ी घटनाओं के बाद स्वास्थ्य मंत्रियों के इस्तीफे लेकर उन्हें सूचित व नैतिक प्रबंधिता का संदेश प्रदेश को देना चाहिए।
bhopal के मेडिकल कॉलेज में बिजली गोल हो जाने, जनरेटर नहीं चलने और कोई इमरजेंसी व्यवस्थाएँ न होने के कारण corona वार्ड में जो तीन मौतें हुई हैं, उसमें एक पूर्व जनप्रतिनिधि भी है। ये मध्य प्रदेश की सरकार की असली सूरत दिखाता है। तीन साल पहले जब एक बुजुर्ग औरत का शव चूहों ने कुतर लिया था, तब इसी अस्पताल में पूरा का पूरा स्टाफ को परिवर्तित कर दिया गया था, उन्हें हटा दिया गया था। आज एक छोटे से कर्मचारी के ऊपर गाज गिराकर सरकार क्यों लीपापोती करना चाहती है? इसमें तो मंत्रियों के इस्तीफे होने चाहिए। आप देखें कि जो है लगातार बच्चों की मौतें हो रही हैं, लगातार जो है सरकारी अस्पतालों में नकली मानक दवाएं मरीजों को दी जा रही हैं और ये स्वीकार किया जा रहा है। मुख्यमंत्री जी स्वयं स्वीकार कर रहे हैं कि सागर में corona से मौतें इसलिए ज्यादा हुई क्योंकि वहां पर ऑक्सीजन कम दी गई थी। और दूसरी चीज, आज जो है ये हालात भारत राजधानी के एक प्रख्यात मेडिकल कॉलेज के हैं, तो इसके बाद क्या स्थिति बनती है? ये सुशासन है, ये एक ऐसी व्यवस्था है जिसके तहत जो है मध्य प्रदेश की जनता शासकीय चिकित्सालयों पर विश्वास कर सकती है। तत्काल जो है मंत्रियों को हटा दिया जाना चाहिए और इस पर जो है बड़ी कार्रवाई करनी चाहिए, जिससे प्रतीत हो कि वास्तव में मुख्यमंत्री जी जो है जो अभिव्यक्त कर रहे हैं अच्छी भावनाएं प्रदेश के प्रति, उसके प्रति वो वास्तव में जो है ईमानदार हैं।